हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 4.2 से क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे। Give the step you will use to separate the variable and then solve the equation. भाई पहले हमें स्टेप लिखने वेरिएबल को अलग करने गए। गिव द स्टेप, हमें स्टेप देने। अब यहाँ देखो three n minus two equal to कितना है, फोर्टी सिक्स है। सबसे पहले हमें इस माइनस वाले साइन को हटाना है, ये टू को हटाना है। इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों side left and right side में क्या करेंगे, टू प्लस कर देंगे। तो हम क्या कर देंगे, add adding two on both side. हमें दोनों साइड कितना ऐड करना, टू ऐड करना। भाई क्यों, क्योंकि यहाँ माइनस टू इसको हटाना है। भाई ये तभी हटेगा माइनस टू जब इसके साथ टू ऐड करेंगे, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस जीरो हो जाएगा। ओके, ऑन बोथ साइड, तो हमने दोनों साइड। अब देखो three n minus two plus two equal to forty six plus two, भाई ये हो जाएगा थ्री एन इक्वल टू, ये minus minus plus minus zero हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा forty eight, forty six plus two forty eight. अब मुझे भाई ये थ्री को हटाना है, ये थ्री को रिमूव करना, तो इसको हम ये मल्टीप्लाई में तो डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, divide by three on both side. अब दोनों तरफ हमें थ्री से क्या करना, डिवाइड करना। भाई तो three n divided by three से फोर्टी एट है डिवाइडेड बाई थ्री से, ओके, तो थ्री से थ्री कट गया और यहाँ थ्री वन जा थ्री वन यहाँ जा एटीन हो रहा, थ्री सिक्स जा एटीन। ओके, तो एन इक्वल टू हमारा कितना आ गया, सिक्सटीन। तो ये हमारा आंसर हो गया। ऐसे देखो भाई, सबसे पहले हमें ये सेवन रिमूव करना है, तो यहाँ प्लस में तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, subtract, subtract by seven on both side. दोनों तरफ हमें सेवन को क्या करना पड़ेगा, माइनस, ठीक है। ओके, तो हमारा फाइव एम प्लस सेवन या subtracted seven on the both side, okay, minus seven और सेवनटीन माइनस सेवन क्या बच जाएगा भाई यहाँ, फाइव एम इक्वल टू कितना बच रहा, टेन। अब हमें ये मल्टीप्लाई में आ गए और जब भी हमारा मल्टीप्लाई में आता है तो हमें इसको क्या करना, फाइव को रिमूव करना डिवाइड करके, तो divide divided by five on both side, on both side, तो five m divided by five, यहाँ टेन है, इसको भी डिवाइड करेंगे फाइव से, भाई फाइव से फाइव कट गए, फाइव टू जा टेन, तो एम इक्वल टू हमारा कितना आ गया, टू, तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है भाई, ten P upon three equal to कितना है, फोर्टी। अब सबसे पहले हमें डिवाइड वाले पोजीशन को करना, तो डिवाइड में तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो हम क्या करेंगे, multiply, multiply by three on both side, on both side हमें थ्री से क्या करना है, दोनों तरफ मल्टीप्लाई करना। तो ट्वेंटी पी अपॉन थ्री है तो दोनों यहाँ पे मल्टीप्लाई और यहाँ फोर्टी इंटू थ्री, भाई थ्री से थ्री कट गया, यहाँ ट्वेंटी पी रह गया और यहाँ कितना हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये जीरो, वन ट्वेंटी हो गए। अब ये हमारा मल्टीप्लाई में तो हमें डिवाइड करना, तो divide, divided by, by twenty on both side, दोनों तरफ हमें किससे डिवाइड करना, ट्वेंटी से डिवाइड करना, क्योंकि हमें ट्वेंटी रिमूव करना है। तो ट्वेंटी पी अपॉन कितना हो जाएगा, ट्वेंटी, और one twenty upon twenty, by twenty से ट्वेंटी कट गया और देखो जीरो से जीरो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो पी इक्वल टू हमारा कितना आ गया, सिक्स आ गया। ओके, ऐसे सेम यहाँ करेंगे भाई, यहाँ भी three P upon ten equal to कितना है, सिक्स है। भाई सबसे पहले डिवाइड वाला पोजीशन, तो इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे टेन से, तो क्या हो जाएगा, multiply, multiply by ten on both side, दोनों तरफ करना है भाई, बोथ साइड। तो three P upon ten into ten हो जाएगा, three P upon ten into ten हो जाएगा और यहाँ सिक्स इंटू टेन हो जाएगा। भाई टेन से तो टेन कट गया, क्या बच रहा, three P equal to sixty. अब हमें ये मल्टीप्लाई में तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा थ्री से, divided by three, divided by three on both side. तो थ्री पी अपॉन क्या हो जाएगा, थ्री और सिक्सटी अपॉन थ्री, थ्री से थ्री कट गया, तो पी इक्वल टू कितना आ गया, इसको काट दो आप, ट्वेंटी आ जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके।